Good morning students. Welcome back to your computer class. Today we are going to continue the chapter editing a worksheet. Page number 53 and heading is edit mode. ठीक है, कल हम लोगों ने जो पढ़ा था वो पढ़ा था चेंजिंग द सेल कंटेंट। क्या पढ़ा था हमने? चेंजिंग द सेल कंटेंट। उसके टू टाइप्स थे, replacing the cell content using the edit mode. हम लोग कल डिस्कस कर चुके हैं रिप्लेसिंग द सेल कंटेंट। अब हम क्या पढ़ने वाले हैं? एडिट मोड। ठीक है, एडिट मोड में होता क्या है वो देखते हैं। Double click inside the chosen cell, data will be also be display on the formula. जैसे ही आप डबल क्लिक करते हैं कहाँ पे, जो सेल है आपकी, जो भी सेल आपने चूज करी उस पर डबल क्लिक करेंगे with the help of mouse, the data will be also display on the formula. जो डाटा है उसमें कहाँ डिस्प्ले होने लगेगा? फार्मूला बार में भी डिस्प्ले होने लगेगा। Okay, insertion point will blink inside the cell. अब इंसर्शन पॉइंट क्या है? माउस का जो पॉइंटर है, पॉइंट आप क्या हुआ, इंसर्शन पॉइंट जहाँ आपको इंसर्ट करना है कुछ भी, तो वो सेल के बीच में क्या होगा, ब्लिंक करने लगेगा। Okay, third one, the edit mode is indicate on the left side of the status bar. Edit mode कहाँ आपको विजिबल हो रहा है? स्टेटस बार के लेफ्ट साइड में, है ना। Change the contents by pressing placing the cursor at the required cell. अब क्या करना है? Change the contents by the placing the cursor. जब प्लेस कर्सर आपका जहाँ पे है वहाँ आप अपने कंटेंट को चेंज कर सकते हैं, जिस भी सेल को आपने एक्वायर किया हुआ है, ठीक है, या सेलेक्ट किया हुआ है। Fourth one, on pressing the enter key the change will be enter the desired cell. जब आपने टाइप वाइप कर दिया, एंटर कर दिया, तो क्या होगा, एंटर की को प्रेस करना है, जिससे कि क्या होगा, डिजायर्ड जो भी चेंज आपने किया है। अब चेंज कैसे होगा, जैसे मान लीजिए एक एग्जाम्पल देखते हैं चेंजिंग के लिए, ठीक है, चेंज के लिए हम एग्जाम्पल देखते हैं। देखिए जूम करा मैंने आपको, ये है मान लीजिए, है ना। अब मैं चेंज क्या करने वाला हूँ इसमें, मान लो मैंने 90 दिया हुआ है, 90 की जगह मुझे 100 टाइप करना है, तो उसके लिए मेथड करना है। डबल क्लिक करेंगे, इसका जो आपका जहाँ पे जो 90 है वो यहाँ पे शो होने लगेगा, फार्मूला बार में शो होने लगेगा, बीच में जो कर्सर है आपका बीच में ब्लिंक करने लगेगा, है ना, कर्सर का ब्लिंक करने लगा, बीचों बीच इसमें सेंटर पॉइंट पे ब्लिंक करने लगेगा। फिर आप जो भी टाइप करेंगे with the help of keyboard, तो 90 की जगह वहाँ पे 100 आ जाएगा। क्लियर है बच्चों, ये चीज़ थी आपकी। अब क्या है, द जो आपका एडिट मोड हो गया आपका लेफ्ट हैंड साइड में। लास्ट वन क्या है आपका, the contents can also be change by pressing the F two button after the desired cell. Content को क्या कर सकते हैं आप, एफ टू बटन की हेल्प से डिजायर्ड सेल में जो भी सेल आपको सिलेक्ट करनी है उसमें कर सकते हैं। The pointer will blink at the end of the cell content. अब वो पॉइंटर क्या करेगा, सेल के एंड में, जो सेल में कंटेंट लिखा है उसके एंड में क्या होगा, ब्लिंक होने लगेगा, ठीक है। Next heading is learning the feature of undo and redo commands, ठीक है।
ये बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है। जब भी हम जैसे कोई डाटा बनाते टेबल बना रहे हैं ना, टेबल में कोई एंट्री कर रहे हैं, हमने मान लीजिए टेन एंट्रीज कर ली, उसमें डाटा शो कर दिया, उसके बाद हम आगे बढ़ गए, है ना, और हमें सडनली लगा नहीं पीछे हमसे कुछ गलती हो गई है, तो पीछे जाने के लिए रिवर्स और फॉरवर्ड, है ना, रिवर्स और फॉरवर्ड। जैसे हम लोग सॉन्ग सुनते हैं उसमें होता है ना रिवर्स कर लीजिए सॉन्ग और या फॉरवर्ड कर दीजिए सफल, इस तरह से बटन कुछ होते हैं। ऐसे में अंडू और रीडू कमांड है। जैसे क्या होता है, मान लीजिए आप थर्ड एंट्री पे हैं, आपने कहा मैं थर्ड एंट्री पे पहुंच गया, मुझे फर्स्ट एंट्री पे जाना है, कुछ मिस्टेक हो गई, फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों गलत क्या हुआ, तीनों में मिस्टेक्स हो गई, है ना। जब मिस्टेक हो गई तो हमने क्या करा, इन दोनों बटन क्या है अंडू कर दिया हमने। अंडू से क्या होगा, वो पहले सेकंड हटेगा, फिर थर्ड हटेगा, फर्स्ट सेकंड फिर फर्स्ट, तो हम फर्स्ट पे पहुँच जाएंगे, फिर से हम री एंट्री कर सकते हैं। और रीडू करना है तो क्या होगा, हम रीडू बटन कर देंगे ऑन उसका, तो क्या होगा, फिर से वो वन टू थ्री अपने आप फिर से वापस आ जाएगा। तो इसका ये बेनिफिट है। अब पढ़ते हैं कैसे करना है इसको, ठीक है। After changing the content in the cell one may wish to retrieve the earlier content on the cell. वही मैं आपसे बता रहा था कि कोई अगर मान लो हम लोग को चेंजेस करना है तो क्या करना है, रिट्राइव करना है, यानी पुराने डाटा को रिट्राइव करना है। दोबारा से हम चाह रहे हैं कि दोबारा से हमारी पुरानी लेवल जो चीज़ हमने डाली थी, जो हमने टाइप किया था वो आ जाए। For undoing the last action, और लास्ट एक्शन तक हम पहुंच जाएं। मैंने कहा था ना अभी फर्स्ट सेकंड थर्ड में एंट्री करी तो फर्स्ट पे जाना है तो उसको अंडू से कर देंगे तो फर्स्ट पे पहुंच जाएंगे, ठीक है, यही चीज़ है। और कहाँ पे होगा ये button, quick access tool bar में। अब रीडू देखो, redo command is repeat the last action. अब ये क्या रिपीट कर रहा है, लास्ट एक्शन किसके द्वारा किए हुए हैं वो, यूजिंग the undo command. जितना भी अंडू कमांड से आपने एक्शन किए हुए हैं उसको क्या कर रहा है, एक्शन को रिपीट कर रहा है और वापस ला रहा है। ये रीडू का काम होता है। ये भी कहाँ मिलेगा, क्विक एक्सेस टूल बार में मिलेगा, ठीक है, रीडू बटन भी। अब इनका एक और चीज़ है, with the help of keyboard हम दोनों मेथड को अप्लाई कर सकते हैं, रीडू को भी और अंडू को भी। रीडू करना है तो कंट्रोल प्लस जेड, है ना, जब भी हमें अगर रीडू करना है तो क्या होगा उसके लिए कंट्रोल प्लस जेड, ये this one. और अगर हमें वो करना है, क्या नाम है आपका, रीडू करना है तो this one. Okay, clear है बेटा, सभी को क्लियर होगा, ठीक है। अब क्या कह रहा है, new action can not be undone by clicking any command on the file tab menu. If the action can't be undone then the undo button change the can't. तो उसमें क्या हो रहा है बेटा, few action can not be undone by clicking any command on the file tab menu, है ना। अगर फाइल टैब मेनू में जाके हम किसी कमांड, कुछ कमांड ऐसे होते हैं जो कि अनडन हम नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो if the action can't be undone, अगर कोई एक्शन ऐसा है कांट अनडन नहीं हो रहा है वो, तो then the undo button change into can't undo. तो अंडू बटन क्या करता है, उसे चेंज इंटू किसमें कर देता है, कांट अंडू में। ऐसे ही रीडू में होगा आपका। Few function such as using a particular function, ठीक है, particular function in a cell can not be replaced. क्या होता है, कोई कुछ पर्टिकुलर जो हमारे फंक्शन है वो रिप्लेस नहीं हो पाते हैं। In the last action can not be repeated then, है ना, कुछ लिमिटेड फंक्शंस की बात चल रही है यहाँ पर, ठीक है। तो क्या हुआ, the redo button change to the can't repeat. अब रीडो बटन वही है, कांट रिपीट, वहाँ क्या था कांट अंडू, ये कांट रिपीट। अब हम नेक्स्ट हेडिंग क्या पढ़ने वाले हैं, insertion of rows and column. क्या कर रहे हैं, इंसर्ट करेंगे हम रोज एंड कॉलम को। रोज एंड कॉलम ऑलरेडी बता चुका हूँ आप लोगों को क्या होती है, ठीक है। रोज एंड कॉलम टेबल जो बनानी है with the help of rows and column होता है, ठीक है। तो blank rows and column and cell can be inside worksheet, ठीक है, वर्कशीट। अब नेक्स्ट हेडिंग क्या आ गई आपकी, इंसर्टिंग आ कॉलम, कि कॉलम को इंसर्ट कैसे करना है। पहले एक चीज क्लियर कर लीजिए कि कॉलम होता क्या है, ठीक है। कॉलम के लिए हम क्या देखेंगे, ये देखिए, इसको जूम कर लेते हैं, जिन बच्चों को नहीं मालूम वो ध्यान दीजिए। अगर हम टेबल को यहाँ से रीड कर रहे हैं, ठीक है, यहाँ से रीड कर रहे हैं, क्लियर है क्या कहा मैंने। अगर टेबल को हम top to bottom, top to bottom read कर रहे हैं तो क्या हो रहा है, ये सारे हमारे कॉलम्स हैं। इसी में क्लियर कराता हूँ रो, ठीक है। जब हम लेफ्ट टू राइट रीड करेंगे इनको सबको तो क्या कहलाएंगे हमारी रोज। These are columns, okay, क्या है सब कॉलम्स, और ये क्या है हमारी रोज। पहले ये क्लियर है। टेबल जो बनती है किसकी फॉर्म में बनती है, रोज एंड कॉलम की। तो हम कॉलम क्या होते हैं, जो टॉप टू बॉटम रीड करते हैं वो सारे कॉलम्स होते हैं। और क्या हो रहा है, लेफ्ट टू राइट मूवमेंट जो हम कर रहे हैं वो हमारा क्या हो गया, रोज हो गई। अब इसको देखते हैं चैप्टर में है क्या, इस वाले में आगे हेडिंग में क्या है, इंसर्टिंग अ कॉलम। कॉलम को कैसे, how to insert column in your table, ये बताना चाह रहे हैं। परफॉर्मिंग क्या करें, perform one of the following steps to insert a column in a Excel worksheet. Worksheet आपको मालूम है ये वर्कशीट है, है ना, एक्सेल में काम कर रहे हैं। तो पहला क्या, to insert a single column, select the column और a cell in the column immediately to the right of where you want to insert the new column. For example, to insert a new column to the left of column B, click on the cell in a column B. क्या कहना चाह रहे हैं अब ये देखिए फिर से, इन्होंने ये कहा आपका जो भी है, क्या नाम है आपका, ये इन्होंने कॉलम इंसर्ट कराना है। मान लीजिए this one, देखिए कॉलम सी है ना, सी डी ई और आपका एफ। मान लीजिए टोटल के बाद उनको इंसर्ट कराना था कॉलम, ये बिल्कुल ब्लैंक है ये वाला, इस कॉलम की बात कर रहा हूँ मैं। मान लो ये इंसर्ट कराना है इनको, तो क्या होगा, कुछ नहीं होगा बेटा। इसमें क्या करना है, इसका एक तरीका और होता है, मैं उसको बता देता हूँ आपको। कुछ नहीं करना है, लास्ट वाले सेल पे आना है, वहाँ पे राइट क्लिक कर देना है। राइट क्लिक करके माउस का क्या है, प्रॉपर्टीज कुछ खुल के आएंगी, उसमें क्या हुआ, इंसर्ट the cell और insert the rows, insert the column, ये आएंगे आपके। जैसे आप इंसर्ट the column पे आएंगे तो क्या होगा, क्लिक करते ही आपकी क्या हुई, कॉलम आपकी इंसर्ट हो जाएगी, ठीक है। वो वाला मेथड भी देख लेना और ये वाला मेथड भी देख लेना, ठीक है। अब सेकंड पॉइंट क्या कह रहा है, तो insert a multiple column Select the column immediately to the right of where any you want insert a column. ठीक है, वही वाली बात है। इसमें क्या कहना चाह रहा है, insert multiple column, select the columns immediately to the right of where you want to insert a column. जहाँ भी आपको सेलेक्ट करना है कॉलम उसके राइट साइड में आप उसको क्या करेंगे, सेलेक्ट कर देंगे। Select the same number of column as you want to insert. Select the same number of column, जितने आपको कॉलम है उसको क्या करेंगे, उसको इंसर्ट कर देंगे। For example, so insert 3 new column, you select the 3 column. अगर 3 इंसर्ट करने हैं तो 3 सेलेक्ट कर लीजिए, 4 करने हैं तो 4 सेलेक्ट कर लीजिए। मैंने दो मेथड बताया, एक तो ये हो गया मेथड कि जहाँ पे भी आपको करना है उस कॉलम के बगल में क्या है उसका, जिस पे भी करना है आपको कॉलम पे जाइए, उसके राइट साइड में क्लिक कीजिए, कॉलम की एंट्री करती चले जाइए। या फिर राइट साइड में क्या होगा, क्लिक कर दीजिए माउस को, उसमें एक, अ, मेनू खुल के आएगा, उसमें क्या होगा, इंसर्ट का ऑप्शन होगा, इंसर्ट के ऑप्शन में कॉलम और रोज का ऑप्शन होगा, वहाँ से भी आप इसको नंबर ऑफ कॉलम्स को इंसर्ट कर सकते हैं। अब इंसर्टिंग रो की बात करते हैं। चलो नीचे हेडिंग क्या है, inserting a row. Perform one of the following step to insert a row in Excel. अब देखा है इसमें सबसे लिखा one of the following steps, पहले भी ये था। एक तरीका ये है जो मैंने पढ़ाया, दूसरा तरीका वो था जो माउस वाला था। फर्स्ट क्या है जहाँ से पढ़ते हैं, सेकंड वो माउस वाला रो में भी काम आएगा। ठीक है, to insert a single row select the either the whole row of a cell in the row above which you want to insert the new row. For the example, to insert a new row above the row 8, click a cell in row. अगर मान लो 8 के ऊपर आपको चाहिए तो क्या होगा, उस पर क्लिक कर दीजिए, एंटर कर दीजिए, आपकी नई रो आपकी इंसर्ट हो जाएगी। ठीक है, insert a multiple row, select the row, एक रो सेलेक्ट कीजिए, above which you want to insert row, जिसके ऊपर आप चाहते हैं। Select the same number of rows you are want to insert 3 new rows, जितना आपको चाहिए तो उतने 3 एंटर करेंगे। You select the 3 rows to insert. ठीक है, अब क्या हुआ, non adjacent rows, hold down the C T R L while you select non adjacent rows. अगर उनके एक मतलब आपका एडजेसेंट क्या है, एक साथ लगी हुई, किसी के ऊपर एबव या बिलो, है ना, नहीं चाहिए तो कहीं और चाहिए तो दूसरी जगह जा सकते हैं हम। दो मेथड ये दिए हुए हैं, दो मेथड मैंने आपको समझा दिए कौन से, जो कि आप with the help of mouse column चाहिए जहाँ पर चाहिए उस पर राइट क्लिक कर दीजिए, कॉलम का ऑप्शन खुल गया वो वाला हो गया। रो चाहिए तो रो पे भी आप राइट क्लिक करके माउस से आप रो को भी एंटर कर सकते हैं। ओके, तो आज का टॉपिक क्या है हम यहीं तक रखेंगे। ठीक है, कल हम मूविंग और कॉपिंग डाटा इसके आगे पढ़ेंगे। ठीक है बच्चों। Children, that's all for today. Revise the work that we have done and complete the worksheet that I have given. Thank you.